नमस्कार दोस्तों हमारे आयरुवेदा अधार चैनल में आप सभी का स्वागत है इस चैनल के माध्यम से हम आयरुवेदिक क्लासिकल एवं पेटेंट दवाईयां जो की प्रतेश्ठित आयरुवेदिक कंपनी द्वारा निर्मित हैं उनकी बेविन दवाईयों के उपयोग ए अधार इस चैनल को सब्सक्राइब करें एवं लेटेश्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकाउन को तबाएं नमस्कार दोस्तों आज हम पंचिक गव्याग घरत के बारे में चर्चा करेंगे पंचिक गव्याग घरत इसका उप्योग सब प्रकार के उन्मात और अपसमार चै, स्वास, गुल्म, उदर और पेट दर्द में होता है पेट ब्रसन, फोता तथा हाथ भौपर सूचन आ गई हो उसमें ये बहुत लाब करता है जिलाब हो जाने के बाद यदि इसका सेवन किया जाए तो पेट में बाईव नहीं भरी रहती तथा मलों की गुटलिया भी कामला, दमा, खांसी, थोड़ा बहुत, बुखार, बालगरय, विशेशकर, दातु चीनता, नला स्रितवायू आधी रोगों में भी इसके परयोक से लाब होता है पंचिकव्यक, घरत, दस्मूल, तर्फला, कूले की छाल, मूर्वा, भारंगी, छतिवन, गजफीपल, अप आमार्ग, अमलतास, कटगूलर की छाल, चिरायता, तर्फला, त्रकुटा, चित्रक, निशोर, पाठा, दारू हल्दी, सारिवा, उसकरमूल, कुटकी, यवासा, दंतिमूल, बच्च, नील का पंचाउंग, और बायविडंग के मिस्रन से बनाय जाता है साथ ही इसमें कलक, गाय का घी, गाय के गोवर का रस, धई, दूद, और गोमूत्र के मिस्रन से इसका निर्मान किया जाता है पंची गव्य गरत, सुबह, शाम, गर्म पानी के साथ मिलाकर देने से काफी लाव होता है पंची गव्य गरत, गव्याम रत, संजीव का आधि ब्रांडों में उपलब्द है जो कि आप अपने नजदी की हायर विडिक मेटिकल एबं ऑनलाइन मात्यम से मंगा सकते है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों क्रपया से लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें